बेलकम गाईस आपका सबागत है आपके अपने चैनल समराल बेजबर दोस्तो अगर आपको पेड़ गैस की समस्या है आपके सीने में जलन होता है आपको काम करने के दुरान बहुत ज़्यदा कठनाई का सामना करना पड़ता है आपका पेड़ बार-बार फुलता है तो हमारा आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा खास होने बाला है क्योंकि हम आपको इस वीडियो में बताने बाले हैं एक ऐसे नुस्के के बारे में जो आपकी पेड़ गैस की समस्या को सिर्फ और सिर्फ पांच मिनट के अंदर ही खदम कर देगा और बाद में आपको पेड़कास की समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा दोस्तो इस नुस्के को बनाने के लिए कोई ज़्यादा खर्च करने का भी जरूरत नहीं है ओनली आपको 4-5 रुपई में ही जिन उसका बन के त्यार हो जाएगा तो चलते हैं दोस्तो शुरू करते हैं इस कमाल की वीडियो को दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे जूटूब चैनल समरा अलवेच को सब्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे जूटूब चैनल समरा अलवेच को सब्क्राइब जरूर कर दें और साथ में बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारे हर वीडियो को नोटिपकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके क्योंकि हम ऐसा नहीं नहीं वीडियो बनाते रहते हैं आपके लिए जो कि आपके काम आ सके दोस्तों जिस नुसके के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं जिन उसका बहुत ही ज़्यदा कारगर थाबत हुआ है 210 परसेंट इसका जो रिजल्ट सामने आया है दोस्तों यह बनाना बहुत ही असान है तो चलते है हम आपको भी जिन उसका बना कर दिखाते हैं कि इसके लिए क्या-क्या मटेरियल लगेगा तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको एक गलास पानी लेने का है और उसके बाद एक चमच जीरा लेने का है जो सभी गरों में अराम से मिल जाता है और उसके बाद थोड़ा सा दालचिनी लेने का है दालचिनी भी आपको शाहिद मालम ही होगा सभी गरों में अराम से मिल जाता है जे और उसके बाद दो आइटम और डाने का है वो हम अभी बाद में डालेंगे इसमें उसके बाद दोस्तो आपने इन तीन आइटम को आपस में मिला लेने का है पानी थोड़ा सा दालजिनी और एक चमजीरा आपस में मिला लेने का है आपस में मिलाने के बाद दोस्तो आपने क्या करने का है इसको हलका सा गरम करने का है दोस्तो अभी इसमें एक और आइटम डाल गर्म होने के बाद इसका जो कलर है जैलो बन जाएगा पीला बन जाएगा जो कि आपके सामने है आपके सामने ऐसा इंटरबेस आएगा दोस्तो अभी आपने इसको शन्नी के साथ पुन लेने का है पुरा पुन लेने के बाद आपने इसमें एक आईटम अभी डालना बाकी है वो है निम्बू दोस्तो अगर निम्बू शोटा होगा तो आपने पूरा निम्बू इसमें निदी चोड़ देने का है अगर निम्बू बड़ा होगा तो आपने अदा निम्बू इसमें डाल देने का है उसका पानी है जो निकाल के इसमें डाल देने का है और उसके बाद थोड़ा ठंडा होने के बाद आपने जेप पानी पी लेने का है दोस्तो जे नुसका 100% अजमाया हुआ है और बहुत ज़्यादा कारगर साबत होता है तो अगर आपके पेट में गयास बनता है जलन मसूस होता है आपका पेट बार बार फूलता है तो जे नुसका आपके लिए बहुत ज़्यादा कारगर साबत हो सकता है आप एक बार जरूर ट्राई कीजिए इस नुसके को तो जब बार ऑनिता है झाल झाल दोस्तों अमीद करता हूँ कि आपको हमारे चैनल का जेई वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको हमारा जेई वीडियो अच्छा लगा तो प्लीस हमारी वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्क्राइब कर दीजिए तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तो आल के लाग' तो आज के लिए